गाइस, क्या आप ऑनलाइन में काम ढूंढते ढूंढते थक गए हैं? ऑनलाइन में मनी मेकिंग आइडियाज को सर्च करके उसको अप्लाई करते करते थक गए हैं? तो आज इस वीडियो को एक बार और देख लो, एक फाइनल बार देख लो, और उसके बाद भी अगर आप नहीं कर पाए तो गाइस ऑनलाइन इंडस्ट्री आपके लिए नहीं है, आपको कुछ और ढूंढ लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि आज के वीडियो का टॉपिक क्या है? Easiest online income in the world. कि इससे आसान मैंने अपने करियर में तो नहीं देखा कि इससे आसान कोई काम मैं ऑनलाइन में करके अपनी अर्निंग जनरेट कर सकता हूं। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने कि इजीएस्ट ऑनलाइन इनकम। आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। आज मैं आपको ना ही सिर्फ बताऊंगा कि ये काम क्या है, आने वाले 30 सेकंड के अंदर रिवील कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। और अगर आप उस 30 सेकंड के अंदर टिक गए और आपने मन बना लिया कि हां मैं ये कर सकता हूं, तो गाइज उसके बाद पूरी वीडियो में मैं उसका प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा कि आपको भी यही सेम स्टेप्स फॉलो करने हैं और इस तरीके से इस काम को करना है और आपके अकाउंट में जो है पैसे आते रहेंगे। तो ये इतना आसान काम रहेगा। तो गाइज एक छोटे से लाइक के साथ शुरू करते हैं। मैं उस काम को रिवील कर देता हूं एंड जो आपको करना है उसे कहते हैं printables. गाइस printables क्या होते हैं जल्दी से सुन लो इसका मीनिंग। गाइस टीयर वन कंट्रीज में जिसमें सबसे बड़ा है यूएस, यूएस में क्या होता है कि लोग ऐसे ऐसे printables खरीदते हैं जिनको वो खुद डाउनलोड करते हैं और फिर उसका प्रिंट निकाल के उसको इस्तेमाल करते हैं, उसे कहते हैं printables. Printables प्रोडक्ट इस दुनिया का सबसे आसान प्रोडक्ट माना गया है। मैंने खुद भी रिसर्च किया है और इस पे काम करना इतना आसान बन सकता है अगर आपने इसको एक बार सीख लिया, क्योंकि इसमें ना मैन्युफैक्चरिंग है, ना शिपिंग है, ना पैकेजिंग है और ना ही बहुत बड़ा वर्कफोर्स मतलब मैन पावर चाहिए कि लेबर चाहिए, इंजीनियर्स, मैनेजर्स, नहीं, कुछ भी नहीं। ये इतना आसान काम है। आप घर में बैठ के पूरे दिन में आप 50-60 प्रिंटेबल प्रोडक्ट्स इजीली बना सकते हो और वो ऑनलाइन ऑटोमेटिकली बिकेंगे, ऑटोमेटिकली डाउनलोड होंगे, ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में पैसा आएगा। ये इतना आसान काम है। तो गाइस दिमाग ठनका, बिल्कुल ठनका होगा। अब मैं आपको इसको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं और अब बताता हूं कि इसको कैसे किया जाता है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं गाइस, यूएस कंट्री जो है यहां पर कॉपीराइट कंटेंट के ऊपर काफी ज्यादा स्ट्रिक्टनेस है। तो यहां पर लोग कभी भी ऐसा नहीं करते कि उनको कुछ चाहिए तो गूगल पे गए और वहां से उन्होंने डाउनलोड कर लिया इमेज या किसी तरीके से लोगो और फिर उसको प्रिंट करके यूज कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है इस कंट्री में। तो इस कंट्री में लोग क्या करते हैं, कोई भी चीज अगर उनको चाहिए होती है तो उनको वो बाय करना पड़ता है, क्योंकि बाय करने के बाद ही उसके राइट्स उनको मिलते हैं कि अब उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, भले ही वो डिजिटल प्रोडक्ट हो, उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को अब वो यूज कर सकता है अपने लिए। और इसी का ही फायदा उठाना है हमें आज printables प्रोडक्ट बना के। जैसे कि मैंने ऑलरेडी, अगर आपने इस प्रोडक्ट के बारे में सुना होगा तो मुझसे ही सुना होगा, क्योंकि मैंने ही सबसे पहले यूट्यूब में अपनी कंट्री के लोगों को हिंदी वर्जन में ये डाला था कि printables प्रोडक्ट जो है वो कहां सबसे ज्यादा बिकते हैं और बहुत जबरदस्त बिकते हैं।
Etsy में। गाइस Etsy एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, मान लो कि ये तकरीबन Amazon है डिजिटल प्रोडक्ट्स के लिए। तो आप समझ सकते हो अगर मैं Amazon से कंपेयर कर रहा हूं, Amazon किस लिए होता है गाइस? ये फिजिकल प्रोडक्ट के लिए होता है कि यहां पर आप चेयर, टेबल, कुर्सी, फोन, लैपटॉप वगैरह खरीदते हो। लेकिन डिजिटल प्रोडक्ट का Amazon कौन है गाइस? Etsy। यहां पर आप डिजिटल प्रोडक्ट्स को बेचते हो और डिजिटल प्रोडक्ट बनाने के लिए आपको किसी भी तरीके के कोई मैन्युफैक्चरिंग की जरूरत नहीं होती, किसी भी लेबर की जरूरत नहीं होती, क्योंकि यहां पर सारी चीज आप अपने लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन से कर लेते हो। जी हाँ, बिल्कुल सही है। तो अब आपको क्या करना है, मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कि इस दुनिया के सबसे इजीएस्ट जो printables प्रोडक्ट है और सबसे ज्यादा बिकने वाले, इजीएस्ट तो प्रिंटेबल प्रोडक्ट कोई भी हो सकता है, खाली आपको कैनवा आना चाहिए, फोटोशॉप आना चाहिए, या आज के डेट में तो एआई आ गए हैं और भी आसान हो गया है। लेकिन सबसे ज्यादा जो पॉपुलर कैटेगरीज हैं जो कि सबसे ज्यादा प्रिंटेबल बेच पाती है वो कौन से होते हैं वो सुन लो और उसके बाद प्रैक्टिकल करेंगे। जल्दी से लाइक कर दो गाइस, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो किस चीज का वेट कर रहे हो? इस टाइप के वीडियोस मैं कंटिन्यूअसली बनाता हूं। तो अब मैं जल्दी से बताता हूं list of popular printables on Etsy. सबसे पॉपुलर बताऊंगा क्योंकि पॉपुलर होने का रीजन है कि यहां पर आपको हाई वॉल्यूम सेल्स मिलेंगे और इस हाई वॉल्यूम सेल से ही आपका जो रेवेन्यू है वो जनरेट होगा। तो जल्दी से उस लिस्ट पे फोकस करते हैं और लिस्ट में से आप पिक कर लेना कि आपको सब में काम करना है या इनमें से एक पे या दो पे काम करना है, क्योंकि अगर आप सब में काम करोगे तो आपको सब में एक्सपर्ट होना पड़ेगा उस डिजाइन का या उस मैटर का। लेकिन अगर आप एक पे करोगे तो एक पे तो आप एक्सपर्ट ही ला ही सकते हो, धीरे धीरे इसमें एक्सपीरियंस हो जाएगा और आप उसमें बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हो जाओगे। तो अब मैं आप पे डिसीजन छोड़ता हूं कि सब में करना है, एक पे करना है, वो आप देखो, लेकिन मैं अपनी तरफ से उस लिस्ट को जल्दी से यहां पर आपको दे देता हूं। So the first name in the list is wall art. Guys wall art आप अगर यहां पर देखोगे सो ये डिजिटल डाउनलोड्स दिखा रहा है एंड डिजिटल डाउनलोड्स का मतलब है कि इस वॉल आर्ट को लोग बाय करेंगे और बस उनका काम हो गया। सेलर को मजे आ गए कि उसको ना भेजना पड़ा ना इसको मैन्युफैक्चर करना पड़ा, कुछ भी नहीं। तो that is the first thing in the list. Second list पे जो मेरे पास है, जो मैंने आप लोगों के लिए ढूंढा है, that is daily planner. Can you imagine tier one countries के लोग डेली प्लानर खरीदते हैं कि उनको आज क्या करना है, इसको प्रिंट आउट निकालेंगे, उसमें लिखेंगे और फिर रात को सो जाएंगे और सुबह उठ के उस काम को वो करेंगे पूरा दिन। इस डेली प्लानर को भी लोग खरीदते हैं। आपको यकीन नहीं होता तो आप देख लो, ये भी डिजिटल डाउनलोड है और इस पे भी अच्छे खासे रिव्यूज जो है ये आ चुके हैं, मतलब ये प्रोडक्ट भी बिक रहा है। And that is the number two list in this item. जल्दी से देखते रहो, फिर मैं आपको इसका प्रैक्टिकल भी दिखाने वाला हूं। थर्ड is quote. Quotes लोग बाय करते हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब you know गूगल पे डाउनलोड किया और उसे अपने दीवारों पे टांग दिया, नहीं, कोट्स तक बाय करते हैं। यहां पर देखो मोटिवेशनल कोट्स यहां पर बाय किया जा रहा है। हाँ, उस मोटिवेशनल कोट को एक फ्रेम के फॉर्म में और साइज वगैरह प्रॉपर मेंशन करके इसको दिया गया है। इसमें अपना खुद का फॉन्ट वगैरह यूज किया गया, थोड़ा सा डिजाइन किया गया, लेकिन इसको डाउनलोड करने के लिए लोग खरीदेंगे। 348 का इंडियन रुपीज में है, तो यूएस में लोग पांच डॉलर का बाय करेंगे। Definitely very quite impressive digital download, ठीक है। फोर्थ, अगेन ये एक वॉल आर्ट है, लेकिन ये बच्चों के लिए है, नर्सरी डेकोर, मतलब वो अपने बच्चों के रूम पे लगाते हैं, इनको डाउनलोड करते हैं, फ्रेम में फिट करते हैं, बच्चों के रूम में लगाते हैं। एंड ये भी कितने का बिक रहा है, अट्ठारह सौ रुपए का। और आप यहां पर देख लो साफ ये डिजिटल डाउनलोड है, मतलब ये एक फाइल है, ये कोई प्रोडक्ट नहीं है कि प्रॉपर फ्रेम बनाएंगे और फिर भेजेंगे और तब जाके ऑडियंस जो है उसे रिसीव करेगी, नहीं, प्रॉपर डिजिटल डाउनलोड है। चार फाइल्स होंगे यहां पर, इसमें से कोई भी चार उनको मिल जाएंगे। गाइस नेक्स्ट है vintage wedding invitation. Can you imagine wedding card जो इंडिया में लोग जाके जहां से छपवाते हैं वहीं बनवा लेते हैं, लोग यहां पर बाकायदा उसके लिए Etsy में जाते हैं, बाय करते हैं। 15 इन द बास्केट, और इससे ज्यादा प्रूफ क्या दूं, लोगों के बास्केट में अभी भी ये पड़ा हुआ है, वो जस्ट खरीदने वाले हैं। आप भी वेडिंग इनविटेशन इस तरीके से बना सकते हैं। आप देख लो डिजिटल डाउनलोड है, फाइल टाइप एक जेपीजी और एक पीडीएफ है, साफ लिखा है। यहां पर कोई भी चीज जो है वो शिप नहीं होगी, कोई भी चीज जो है वो मैन्युफैक्चर नहीं होगी। नेक्स्ट चलते हैं फटाफट से stickers. Guys can you imagine कि यहां पर आपको स्टिकर्स बनाने हैं खाली, लोग इसको स्टिकी पेपर पे डाउनलोड करेंगे और अपने घर में जहां जहां यूज करना है, fridge, cooler, TV, AC, wall, जहां पर भी है वहां पर उसको ये स्टिकर जो है वो डाउनलोड करके प्रिंट करेंगे और फिर उसको वहां पर लगा देंगे। गाइस इजीली बिक रहा है, can you imagine, again digital download. Review for this item, बत्तीस रिव्यू भी आ गए हैं, मतलब ये प्रोडक्ट जो है बिक रहा है, तभी तो इस आइटम के लिए रिव्यू आया है। नेक्स्ट है प्रिंटेबल कार्ड। गाइस ये कार्ड्स तक बिकते हैं कि यहां पर लोग अपना बर्थडे या कोई सेलिब्रेशन करते हैं तो उसका कार्ड्स भी यहीं से बनवाते हैं और यहां से इनफैक्ट डाउनलोड करके उसको बाय करते हैं। आप देख रहे हो सौ सौ रुपए के कार्ड के सिर्फ प्रिंट आउट बिक रहे हैं, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ। जस्ट फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मान लूं कि ये वाला है जो सबसे सस्ता है सौ रुपए, अगर मैं इसको क्लिक करता हूं तो आप देखो twelve in the basket Father's Day का ये कार्ड बिक रहा है, क्योंकि ये कार्ड भी डिजिटल डाउनलोड है। चार पीडीएफ फाइल मिलेंगे, लोग खाली डाउनलोड करेंगे और अपने फादर्स को गिफ्ट करेंगे। कितना अमेजिंग काम है गाइस, इससे आसान काम जल्दी बताओ क्या मिलने वाला था। नेक्स्ट है guys labels. Just think of it, digital printable labels. लोग लेबल खरीदते हैं ताकि इसको प्रिंट करके इसके अंदर जो भी लिखना है एज अ लेबल वो खरीद सकते हैं, या तो गिफ्ट में लगाने के लिए, जहां पर भी लगाने के लिए, I don't know. But आप यहां पर देखो कि ये भी बिकता है और यहां पर भी इसका प्राइस अवेलेबल है और ये भी डिजिटल डाउनलोड है। नेक्स्ट जल्दी से आते हैं क्योंकि मैं प्रैक्टिकल भी करना है। गाइस आठ सौ दो रुपए का बिक रहा है। ये है बर्थडे सेलिब्रेशन मेन्यू कार्ड की बर्थडे में मतलब क्या क्या होगा, first course, second course, main course, dessert, ये सारा यहां पर मेंशन्ड है बाकायदा।
आप यहां पर देख लो ये सारी चीजें बिक रही है दोस्त, और मैं इससे ज्यादा क्या बताऊं। ये प्रिंटेबल है, अगेन डिजिटल डाउनलोड है, इस पे ये सारा मेन्यू कार्ड है गाइस, जो कि वो वहां पर तो लेबर महंगी है, वहां पर जिससे वो बनवाएगा फ्रीलांसर से वो तो बहुत महंगा कॉस्ट करेगा, यहां पर उसको सिर्फ आठ सौ रुपए मिल जाएगा और जहां से प्रिंट होता है वहां पर जाके प्रिंटिंग के लिए दे देगा। तो दिस इज व्हाट मेन्यू भी यहां पर बिक रहे हैं बर्थडे के लिए। नेक्स्ट गाइस जल्दी से बता दूं कि इनमें से बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि आप कर सकते हो, तो ध्यान देना कि कर लो, क्योंकि प्रैक्टिकल तो अभी मैं दिखाऊंगा कि इसको करना भी कैसे होता है। तो इसमें से किसी आइटम में दिमाग ठनकाना, फटाफट से उस पर काम स्टार्ट कर देना। गाइस अब यहां पर बिक रहा है टैग, जो कि टैग हम गिफ्ट में लगाते हैं या कहीं भी लगाते हैं ना किसी चीज को देने के लिए, जैसे कि आप देख रहे हो, तो ये टैग तक यहां पर बिक रहे हैं 463 वगैरह वगैरह। 546 में डिजिटल डाउनलोड है, ये रहा टैग जो कि यहां पर ये लोग बेच रहे हैं लाइक दिस। तो गाइज ये थे कुछ ऐसे printables जो कि सबसे ज्यादा पॉपुलर है Etsy में, लोग इनको ताबड़तोड़ तरीके से खरीदते हैं। आप यकीन नहीं मानोगे, क्योंकि यूएस जैसी कंट्री में पांच डॉलर निकालना, वो भी उस काम के लिए जिस काम के लिए वो अपने लोकल किसी फ्रीलांसर्स को या वेंडर को सौ डॉलर देगा, उससे तो फार फार बेटर है, क्योंकि यूएस एक एक्सपेंसिव कंट्री है, लेकिन वहां पर लोगों के पास पैसा भी बहुत ज्यादा है, तो वो पैसा बचाने के लिए ऑनलाइन स्टोर जाते हैं, वहां से बाय करते हैं इस टाइप के printables, और तब जाके वो इस चीज को इजीली अपने लिए यूज करना शुरू कर देते हैं। तो गाइस ये थी कहानी प्रॉपर printables की, जो कि अब मैं शायद आपको समझा चुका हूं कि कितना इजी काम है। आपको सिर्फ इन आइटम्स को बनाने हैं as a digital product, as a design, बस। इसके अलावा आपको इंडिया में बैठ के यूएस के डॉलर्स के अब मजे लेने हैं। तो गाइस दिमाग ठनका, बिल्कुल ठनका होगा। तो अब चलते हैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे और मैं ये सारी चीजें आपको प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं।
सो गाइज मैंने भी ट्राई किया कुछ बनाने का, लाइक अ वॉल आर्ट। अगर मैं इसको एग्जांपल लूं तो आप देख रहे हैं कि ये एक वॉल आर्ट है और मुझे अगर वॉल आर्ट बनाना है तो ये कितना ईजी होगा। मुझे सिर्फ आपको ये दिखाना है और आप देख के ना समझ भी जाओगे और करना भी शुरू कर दोगे। अब मेरे पास है कैनवा, कैनवा में मैं सिंपल गया और जाने के बाद मैंने यहाँ पर क्रिएट डिजाइन पे सिंपल ए थ्री डिजाइन लिखा। अब मैंने ए थ्री डिजाइन क्यों लिखा, मतलब इसका क्या सिग्निफिकेंस है यहाँ पर। तो जब मैं यहाँ पर गया था तो मुझे पता लगा इसको load more about this item करने के बाद तो यहाँ के साइजेस मुझे पता लग गए कि ये कौन से साइजेस में अवेलेबल है। हालांकि ये पोस्टर है तो ए टू में भी अवेलेबल है, ए थ्री में भी अवेलेबल है, ए फोर में भी और ए फाइव में। लेकिन इसका जो मेन साइज है जिसको प्रिंट आउट निकालेंगे ना guys, that will be something like inches में होगा। या तो इंचेस में ही कर सकते हो या फिर आप इसको ए थ्री भी करोगे तो इसी इंचेस में निकल के आएगा। तो ये सारे डायमेंशन पढ़ने के बाद मुझे लगा अच्छा इस डायमेंशन में ही चीजें बिकती है। इसके अलावा आप यहां पर भी चेक कर सकते हो कि यहां पर क्या क्या अवेलेबल है, इंचेस कितने कितने इंचेस में आपको बनाना चाहिए। तो फाइनली मैं पहुंच गया कि ए थ्री बनाना चाहिए और ए थ्री में मैंने ये कुछ डिजाइन अभी जस्ट आपके लिए बनाए हैं। ये एक फोटो फ्रेम है, ये दूसरा फोटो फ्रेम है और ये तीसरा फोटो फ्रेम है। तीनों सिमिलर दिखना चाहिए क्योंकि एक ही वॉल में लगेंगे तो अलग अलग फोटो फ्रेम अच्छे नहीं लगते। तो मैंने ये बनाया। अभी कैसे बनाया, बहुत ज्यादा सिंपल है। लेट्स डू वन थिंग, आपकी आंखों के सामने कर देता हूं ताकि आप भी समझ जाओ। आप एक एड पेज बनाओ, इसके अंदर कोई भी एक फ्रेम फिट कर लो जो फ्रेम आपको लगता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस पे जाऊंगा, हाँ एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि मेरा कैनवा जो है ये प्रो है तो मुझे वो सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि एक अच्छा लेवल पे काम करने में आप सबको हेल्प करता है। आप फ्री में भी ट्राई करोगे तो शायद हो जाए, आप कर लेना। जैसे मैंने इसका बैकग्राउंड जो है वो रिमूव कर दिया। रिमूव करने के बाद थोड़ा सा मैं इसको अब अपने अकॉर्डिंग सेट कर दूंगा। मैं आपको सबसे ईजीएस्ट तरीका सिखाऊंगा करने का। मैं बहुत ज्यादा डिजाइनिंग में नहीं जाऊंगा ताकि आपको ऐसा ना हो आप में से बहुत लोग जो है नए होंगे वो बेचारे बिल्कुल फंस जाए, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा। तो गाइज मेरा एक फ्रेम तो सेट हो गया। अब ये बिल्कुल इस टाइप का फ्रेम लगने वाला है जो कि यहाँ पर है, बिल्कुल एग्जैक्टली तो नहीं है लेकिन ठीक है, आप मान लो कि यही वाला है। अब मुझे सिंपल क्या करना है देखो, अब मुझे एलिमेंट्स में जाना है दोबारा। अब यहाँ पर क्या क्या है, बहुत ही बेसिक सा डिजाइन है, एक लीफ है और पीछे कुछ एब्स्ट्रैक्ट्स है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर लिखूंगा एब्स्ट्रैक्ट शेप्स, तो आप चाहो तो इसको यूज कर सकते हो। लाइक अगर मैं चाहूं अपने डिजाइन के अकॉर्डिंग मैं इसको बना सकता हूँ। लेट्स सपोज थोड़ा सा इसको एक क्लासी लुक देने के लिए मैंने ये ले लिया। अब इसके बाद मैं थोड़ा सा ग्राफिक्स को लेना चाहूंगा यहां से, इसको कलर चेंज करना है, आप कलर चेंज कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन कि आपका वो वॉल कलर क्या है और आप किस चीज़ का बेचना चाह रहे हो। आप यहाँ से आइडियाज़ उठा सकते हो। इसने मल्टी कलर लिया तो मैं भी मल्टी कलर ही लूंगा इस तरीके से। और कितने शेप्स हैं इसमें, एक ये डॉट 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 कुछ है तो डॉट डॉट को कर लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल ये डॉट है तो इन डॉट्स को मैं यहाँ लगा देता हूँ। थोड़ा सा और देख लेते हैं इसके अंदर एब्स्ट्रैक्ट्स क्या क्या हैं। तो गाइस देखो मेरा एक एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन तो तैयार हो गया है मेरे अकॉर्डिंग। मैं बिल्कुल कॉपी पेस्ट करने तो वाला था नहीं, तो मैं वहां से सिर्फ इंस्पिरेशन लेता और मैं एक वॉल आर्ट तैयार करने वाला था। तो एक वॉल आर्ट मैंने तैयार कर दिया है मेरे एक बेसिक से नॉलेज से। अब मैं इसको बेच सकता हूँ Etsy में। तो गाइस जल्दी से मुझे कमेंट में बताओ कि ये वॉल आर्ट आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि मैंने ये सिंपलिस्टिक वॉल आर्ट को फॉलो करते हुए बनाया लाइक दिस। ये भी जैसे बहुत सिंपलिस्टिक है, मैंने भी सिंपलिस्टिक बनाया है। अब इसी का ही आपको सिर्फ डुप्लीकेट रखना है और थोड़े बहुत चीजें चेंज करना है, क्योंकि एक ही वॉल आर्ट में बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट चीजें अच्छी नहीं लगेगी। आप यहां पर देखो कि बिल्कुल ये सिमिलर है, सिर्फ फूल के डिजाइन चेंज हुए हैं और बाकी पीछे जो एब्स्ट्रैक्ट शेप्स थे वो खाली चेंज हुए हैं, बाकी पूरा डिजाइन सब कुछ सेम लग रहा है। ऐसे ही मैंने तीन यहां पर डुप्लीकेट कर लेने हैं और इनमें थोड़े बहुत चेंजेस जो है करने हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे एक तो ये लीफ चेंज करना है, मान लेते हैं कुछ और लीफ दे देते हैं लाइक दिस, ये वाला लीफ दे देंगे यहाँ पर, बट ग्रीन ही देना पड़ेगा, ये ध्यान रखना क्योंकि कलर मैचिंग का भी बहुत बड़ा गेम है यहाँ पर। अब देखो ये डिजाइन और ये डिजाइन बिल्कुल सिमिलर हो गया एक ही वॉल के लिए, क्योंकि एक ही वॉल में जाना है ना, तो इस चीज का ध्यान रखना पड़ता है ना। अब आगे अब यहाँ पर भी आके लीफ चेंज कर दो थोड़ा बहुत, जो भी आपको लग रहा है कि बेस्ट लीफ, जैसे ग्रीन लीफ में मैं जाऊंगा तो ग्रीन कौन सा लीफ यहाँ पर सही रहेगा, तो एक काम करते हैं इसको हटा के इसको मैं इस टाइप का बना देता हूँ लाइक दिस।
अगर अच्छा लग रहा है तो ही, अगर अच्छा नहीं लग रहा तो हम हटा देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ये और लग रहा है, ये ऊपर से आ रहा है तो ये और लग रहा है, तो आपको नीचे से लेना पड़ेगा। तो नीचे से लेने के लिए भी मेरे पास एक ऑप्शन है, मैं इसको फ्लिप कर देता हूं तो ये नीचे से आ रहा है। साइज का थोड़ा ध्यान रखना है हमें और अलाइनमेंट को भी हम यहाँ पर ऐसे कर देते हैं। तो गाइज मेरे बन गए तीन बहुत ही ताबड़तोड़ वॉल आर्ट्स जो कि मैं Etsy में बेच सकता हूं। आपके आंखों के सामने करके दिखा दिया गाइज। आप मुझे बताओ कि ये तीन जो वॉल आर्ट हैं ये मैं Etsy में बेच सकता हूं या नहीं। लाइक this, like this और लाइक this. Simplistic. और Etsy में कितने का बिकेगा? Etsy में लोग इसको सात सौ इक्यासी रुपए में डिजिटल डाउनलोड बिक रहा है। सेम हैपेंस गाइज। अब आप कोई भी यहां से प्लानर बनाना चाहते हो, प्लानर बना लो। आप यहां से कोट को बनाना चाहते हो, कोट बना लो। सिंपल ये सारा तरीका है। जैसे ये है नर्सरी के लिए, तो नर्सरी के लिए भी आप बना सकते हो यहाँ पर वॉल आर्ट। जैसे फॉर एग्जांपल गए और cartoon for kids and then आप यहाँ पर ग्राफिक्स में जाओ और सिंपल यहाँ से इनको नर्सरी के लिए फ्रेम पे बना सकते हो। फ्रेम को करो कॉपी, यहाँ पर आओ और ये बन गया आपका वॉल आर्ट गाइस। मैच कर लो अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो। ये लो, ये देखो सिंपल बन गया, बिल्कुल यही है जो यहाँ पर है as it is wall art. मैंने यहाँ पर आपके आंखों के सामने बना दिया। इससे आसान इस दुनिया में क्या ही काम हो सकता है जो कि आप कर सकते हो। नाउ अब एक ये हो गया, इसको ही अगर मैं कॉपी करूंगा तो दूसरे में ये चेंज होके ये आ जाएगा बच्चों के लिए लाइक this. दो हो गए। इस तरीके से आप इसको बना सकते हो।
तो गाइज ये था दुनिया का वो ईजीएस्ट ऑनलाइन बिजनेस जो कि आप कर सकते हो। बस अब इसमें आपको दो चीजों का ध्यान रखना है। नंबर वन कि सबसे पहले आप अपनी क्रिएटिविटी को निखारो और ये देखो कि और कितना आप क्रिएटिव बन सकते हो। आप किस टाइप के स्टिकर्स या किस टाइप के पैम्फलेट्स या किस टाइप के आप कलरिंग पेजेस ये सब बना सकते हो। तो अपनी क्रिएटिविटी को निखारो। वो तो तभी हो जाएगा जब आप प्रैक्टिस करोगे, बहुत ज्यादा कैनवा में जाओगे और चीजें आपको अपने आप वहां पर समझ आ जाएगा जब आप सच में प्रैक्टिस करोगे। ये रूल है इस दुनिया का कि practice makes a man perfect. Now the second important thing अगर आपको कामयाब होना है वो ये है कि आपको Etsy को बहुत ज्यादा रिसर्च करना पड़ेगा इन डेप्थ में जाके। आपको इसके ऑलमोस्ट हर एक प्रोडक्ट को ओपन करके देखना चाहिए कि कौन से प्रोडक्ट हैं जो कि सबसे ज्यादा बास्केट्स में हैं, कौन से प्रोडक्ट हैं जो कि सबसे ज्यादा टॉप में रैंक कर रहे हैं, किस टाइप के प्रोडक्ट जो हैं वो किसी एक पर्टिकुलर कीवर्ड में टॉप पे आई जा रहे हैं, ऐसी कौन सी कैटेगरी है जो सबसे ज्यादा होम पेज पे चलती है। तो इस टाइप के कुछ रिसर्च ना आपको कंटिन्यूसली करते रहने पड़ेंगे, उसके बाद ही आप Etsy जैसे प्लेटफॉर्म को करीब से जान पाओगे। और एक बार आपने Etsy को पकड़ लिया तो आपको समझ जाना चाहिए गाइस कि आप किस लेवल तक का काम ले जा सकते हो, क्योंकि यहां पर मैं बार-बार बोले जा रहा हूं गाइस, कोई मैन्युफैक्चरिंग का कॉस्ट नहीं, कोई लेबर का कॉस्ट नहीं, कोई यहां पर आपको शिपिंग का कॉस्ट नहीं, कुछ नहीं गाइस, सिर्फ आप पीडीएफ बेच बेच के अर्न कर रहे हो। ये है पूरी कहानी इस easiest online business in the world की। अब आप में से भी बहुत लोग, मुझे पता है, मुझे मैं झेलता हूं गाइस, मेरे पास कमेंट्स ऐसे ऐसे कुछ चंद लोगों के आते हैं कि ये सब बकवास है, ये तो क्या इजी है, इसमें आप एक ऑर्डर तो लाके दिखाओ वगैरह वगैरह, ऐसी बहुत सारी चीजें जो हैं इस वीडियो में भी आ जाएंगी, मुझे पता है। लेकिन मैं उन लोगों को ना बोलना चाहूंगा टाटा बाय बाय। पता है क्यों? क्योंकि वो इतने ज्यादा रोंदू हैं। रोंदू कौन होते हैं? जो हर बात पे रोते रहते हैं। उनको स्टेप्स नहीं लेना है, उनको एफर्ट नहीं करने हैं, उनको तो बस मुंह में लाओ खाना दो। मतलब मैंने वीडियो बनाया ना तो उनके अकाउंट में पैसे आना शुरू हो जाए Etsy के थ्रू, ऐसा कोई काम वो चाहते हैं। गाइस इस दुनिया में वो वाला इजी तो है नहीं कि आपके मुंह पे चल के खाना आ जाएगा, ऐसा तो इजी काम इस दुनिया में बना नहीं अभी तक। अगर किसी को मिल गया है तो वो पता क्या है, उसको चिराग मिल गया है, वो घिसता है और you know काम हो जाता है। तो वो वाला काम तो आप लोगों के लिए एग्जिस्ट नहीं करता, मेरे लिए भी एग्जिस्ट नहीं करता। तो इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि देखो इजी वाला काम मतलब बिना मेहनत के हो जाए या बिना दिमाग लगाए हो जाए, ये तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर दिमाग लगा रहे हैं, एफर्ट लगा रहे हैं, तो गाइस ऐसा काम मिल जाए जिसमें बहुत कम लगा के हो जाए, और वो है मेरा ये प्रिंटेबल। सो गाइस आशा करूंगा कि अब मैंने अपना पॉइंट जो है वो आपको समझा दिया है। अब आप कोशिश करोगे कि इस काम को निभाने की। इसमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। अगर मेरे पास बहुत ज्यादा कमेंट्स नहीं हुआ तो डेफिनेटली मैं आपके कमेंट का भी रिप्लाई करूंगा और आपको हेल्प करने की पूरी कोशिश यहां पर करूंगा। जाते जाते छोटी सी चीज और बता देता हूं गाइज, Etsy में लिस्टिंग करना फ्री नहीं है। यहां पर सोलह रुपए या सत्रह रुपए, अठारह रुपए, मतलब डिपेंड करता है, ट्वेंटी सेंट्स का जो भी आपको इंडियन वर्जन में कितना प्राइस बनता है वो देख लेना। आपको हर लिस्टिंग का इतना चार्ज करना पड़ता है। बट ये इतना कम है ना इस टाइप के बिजनेस के लिए कि अगर आप पूरे महीने में 100 प्रोडक्ट भी लिस्ट करते हो तब जाके आपके 1600 या 1700 रुपए खर्च होते हैं, इन्वेस्ट होते हैं, खर्च भी नहीं इन्वेस्ट होते हैं एक ऐसे बिजनेस के लिए कि अगर उन 100 प्रोडक्ट से आपकी छोटी मोटी अर्निंग भी आनी स्टार्ट हो गई तो कब का आपका ये 1600-1700 रुपए जो है ना वो निकल जाएगा और उससे आप बल्कि प्रॉफिट में आ जाओगे। तो चलो आज के लिए गाइस इतना ही रखते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस आप लाइक कमेंट ठोक के करो और यूं ही दिमाग ठनकाते रहो।